असलाम अलेकुम जी स्टूडेंट साज सादन लास्ट ट्रापेक्ट असनाफे अदब वा लोक अदब अगवाई केताब पेज नंबर 430 एदे बारे दास देया जी जो साड़ा पेपर दा ट्रेंड चाल रहे है क्वेस्टिन नंबर 9 शाट नोट देखो ओ आम तो और ते दे बिचों ले आ जानादा है एना 16 सनाफ विचों या फिर जोला को साड़ा टापिक नंबर वन ने जबान ते जबान दे तारीख उते तेन सब टापिक्स ने पंजाबी बोली दा पिछोकर पंजाबी लिसानियाद पंजाबी अदर भी काने ओना तेना विचों और एह वाले लास्ट टापिक विचों आम तो और ते को एफ कोशिश करो कि ना अटेंट करो ते यहां दे आठ टेंट करने हों देने शाट नोड लेखने हों देने तो आठ चू पांज नंबर अगर देगा ते दास तक नमबर और अगे अगर तुसी बहुत अच्छा लिखिया हुएगा ते फिर आठ जो छे बारां तक नमबर आँगे लेकिन उद्रों चोदां तक मार्क्स भी तो अड़े आ सकते हैं तो अड़े ते डिपेंड करता है लास्ट टाइम मैं 2010 तो CSS नो पड़ा रहे हैं लेकिन जो मैं विखिया है कि तहकीक तनकीद वाला लास्ट पॉर्शन जड़ा सी हो दो दो लहके हूँ तक मैं आप खुद स्टूडेंट्स को स्केप करवांदा रहे हैं क्योंकि उज़रा मुश्कल टापिक ने याद करने वाली हैं चीज़ना ज्यादानें लेकिन हुन लास्ट इयर उन्हें दो क्वेस्टन दे चुले लेने और में भी एद की दो क्वेस्टन नहीं लवे इस वस्ते हो ते मैं हुन स्केप करने वस्ते नहीं का बागा सो पहले टेंट टापेक्स ते आखरी यह जड़ाए यह जो क्वेस्टन नंबर नाइन बंदा हुन तो आड़े दे डिपेंड करता है वैसे ते सीएसेस लेवल इसकेप करना नहीं चाहिए अगर तुसी इन्हों बहुत अच्छे त्रीके नाल नहीं कर देते ना दायमीं ओवर अदब और अजनिया सनाफ ने और जड़ा पहला टापिक है अब्जेक्टिव ते साथ ताथ पन्चार सौ आल ते जरूर रवेगा तो पढ़ना दे पैड़ा है असी टापिक वाल नहीं है शुरूई ते जरफ अदब डिसकस कीता था तो आड़ा टापिक नहीं है तुसी ड अजनिया के समांदा एक जबानी सीना बसीना चलता आरे अदब और दूसरा तहरीरी अदब हुंदा है जड़िया साथे कुल सोला स्नाफ ने इना दी डवियन को जिस तरह बनाई है अगर तुसी पिछो कदार दे कॉंटेंट्स वेखो पहली है पांच से इंफा क्लासीकी श पर काहिने या क्वेश्चन नमबर नाहिन विच पुछे गएने या फुल फलैज 16 नमबर दा क्वेश्चन आया है वो लोग गीत वाले पार्ट विच होई आया है यानि लोग गीत डोला शायद लास्ट यहर या उस तो पिछले साल उने देता सी पूरा 16 नमबर दा जाले कि है सारा तुसी एक वरी बेख़ो इस ज्यादा जहमत भी नहीं करनी पहनी क्योंकि असी यह चीजां पहले आल रेड़ी डिसकस कर चुके हैं शलोक थे आजो सब तो पहला पंजाबी शायरी था सब तो पहला शायर तो अनुन पता है बाबा फ्रीद ने उन अधी शायर पहले ना सी मिसाल शाह से अंधे टापिक चिपड़ी सी रिगवेद दे एक सो पंजवें शलोग वेच यानि रिगवेद वेच भी शलोक शामिल सी सिक्खा दी मजभी किताब गुरु ग्रंद साब विच वी शलोक शामिल ने और साठे पजाबी शायरा ने भी शलोक लिखे ने गरंसाविज बावा फरीद देकूल 112 शलोक शामिल ने जेना विचो 96 दूड़यां वर गे ने दूड़ा बाकी बनावड़ दे अतबार ना दूड़य ने ते ना ही शलोक ने यानि हो कोई हूर सिलफ बन दी ये बरहल जड़ा दूड़ा हों दा ये जड़े शलोक हों दे जड़ी होतीय डाफिनेशन तया कीती गई है पहले सेवेज तेरा मातरां मातरां कहने एक रोकान नो यानि अपना लफज जड़ा है न ए अपने गिरेवान में सेरनीवा करदे अपने विचार मातरां ने अलफ पे, नोन, ये गिरेवान गाफ रे ये वाओ अलिफ नून गिरेवान अलिफ पे नून ये गाफ रे ये वाओ अलिफ नून ते मीम ते ये नून होना मातरा विच या वजन विच या तक्ती विच नहीं किने आ जाना सो पहले विच तेरा मात्रा ने ते फिर विस्राम विस्राम फुल सॉरी कोमे नू कहन देने यह से वकफा कीता जान दे बाद विच आखरी से विच यारा मात्रा यारा हरूफ होन देने यह दोड़े दे दोना मिस्रे यारा चवी और दूसरे मिसरे वेच भी चवी चवीद चवीद अड़ताली मात्रा या अड़ताली हरूफ हों देने मुछमाद आस्वकान साब ने ऐब लए डैफिनेशन असी बाबा फरीद चपड़ ले सी एते तुसी बड़े आराम नाल बाबा फ्रीद दे कोई वी जड़े तो अनु याद हूँ दोड़े कोट का से रुकी सुकी खाये के ठंडा पानी पी फ्रीदा वेख पराई चोपड़ी ना तरसाई जी ओ हुई ने काफी दे आजो तफसीली यसी शाह से आन वेच भी बुले विच भी पड़े आ काफी अर्भी जबान दे लफ्र कफा विच यो निकले आए ये दा मतलब काफी होना बत्हरा होना पूरा होना मुकमल होना काफी दी मिली जूली तारीफ इस तरह दी एथ वड़े सामने ते काफी बारे जड़ा आखरी पैरा सी के काफी दे तेन शायर बानी शायर शाह हुसैन वो दिया काफी नमूने वस्ते दे दिती है तुसी पड़ चुके और अबा मेरे हाल दा महरम तूं अंदर तूं है बाहर तूं है रोम रोम विच तूं तूं है ताना तूं है बाना सब कुछ मेरा तूं कहे हुसैन फकीर नमाना मैं नहीं सब तूं पुल्ले शाह काफी दे दूसरे वर डे शायर और बुल्ले शाह दी वज़ए शौरत भी काफी है दी वज़ए अभी तुसी पढ़ चुके और रंजा रंजा करती नहीं मैं आप पे रंजा हुई सद्धोनी में नुती दो रंजा ही नाख हो कोई रंजा मैं विच मैं रंजे विच हो और ख्याल ना कोई मैं नहीं हूँ आप है अपनी आप करे दिल जूई असान काफी दा आखरी शायर खाजा गुलाम फ्री दे चूंके साथ इस लेबस विच शामिल नहीं इस वस्ते ना दी काफी नहीं दिती है ते दिती है मैं पढ़ देना आज उनों राल यार पीलू पकिया नहीं वे तो यूट्यूब दे है वरी काफी सुनना भी सही तो उनों मज़ा आए गाए दा पीलू दरफ्त उन दा है फाल दे जान दा दरफ्त हो दे फाल छोटे छोटे फाल से जनने साइस दे फल लग देने आम तो और दे डैजर्ट दा सहरा द रखते और उते जंगली फल चूंके गंदम और अनाज बगएरा नहीं होंदे इस किसम दे जंगली फल बेर और बीलू और इस तरह दे दूसरे तीसरे जंगली फल तोड़ के सुका के कर स्टूर कर ले जान देने वो फिर अनाज देता ओरते खानें वेचे स्तमाल करते नहीं पीलू जो पाक जानता है ते उनानों फेरो कुड़ियां और ता अपने पिछे ओ चूलियां जी यहां कपड़े दियां बन के तोड़न वास्ते निकल जान दियां आ चूनू राल यार आई मेरे यार दोस्त मेरे महभू आ रल के पीलू पाक गईयां ने उनानों चुनन वास्ते तोड़न वास्ते चलियें कई बगड़ियां कई सावियां पीलियां होना यह नहीं मुख्तलिफ शक्ला ने जिसलिए लगड़ दी यह बेलकुल कच्छी हों दी है सबस रांग हों दा है फिर हलका यालो हो जान दा ह फिर थोड़ा जिया गैरा यालो हो जान दा है फिर थोड़ा जिया जर्दी मायल हो जान दा है फिर रड लाल सुरा फो जान दा हो जान दा है मुख्तलिफ रांग ने कई बगड़ियां यानि हलकी सबस चुठियां कई सावियां पीली या यानि सबस भी औरtechnik belki दे फ़ कई कि फूरिया यानि ब्राउन बिल्कुल पक गए कई फिकड़िया नीलियां था कि अधिया इधिया निया उदिया काफी दा मज़ा तुसी लेना देनू जरा फरीदा खानम दी अवाज बेच सुनना और यह सुरय कहानम इस तरह ता कुछ नाए यूट्योब दे रिखो कि सामने कई आ जानगे तो अनों मज़ाएगा मनसूर मलंगी दी अब आस ची सुन लो बार थाई है रश्क इरम दी बार यानि जंगल सहराद थाल जड़ाए ओ इरम तो मुराद जन्नत जन्नत दा नक्षा पेश कर रही है सुक सड़ गई जड़ दुखते गाम दी यानी है खुशहाली हुआ डैयर विच recipro है आहम तो और दे- वरहणा हूंदा है पानी नहीं हुंदा कोई चीज नहीं ले हुग दी कोई सबजा नहीं हूंदा कोई द्रक्ट नहीं हुंदा वह जली हो द्रक्त नहीं celebrating ब बाग, बहर पानी थोग जया जाते आज उनुरा लियार पीलू पक्या नीवे आज उसी एक दो मिस्र नहीं लेख दे होगा दे इन अपने पीलू डेले यां दियां गुलजार एडेले भी अचार वेच इस्तमाल होंदे ने कई गाल टोरियां कई सेर खारियां किसे ते गाल वेट टोरियां याने कई ला बैठीयां बार यानि कई पीलू कठे करकर के धेर ला बैठीयां ने बार भार पच्छीयां नीवे टोक्रियां पार पार के उनाने तेर ला लेने ठीक़ जी से तरह है जान्ग नमा तीसरी सिनफ अड़े सलैबस चे शामिल ने बन्यादी तोर दे जाण नमा लड़ाई दा मनजर नमा होनदा यानि लड़ाई कोई होते वे जड़ी जड़ी सूर में जड़े हीरोस होंदे ने जड़े बहादरी दे कारणा में जवां मर्दी दे कारणा में वखंदे ने उना दी शान बेयान कीती जंदी ही लेकिन साड़े आथे जंग नमा सिनफ मखसूस हो गई अज़रत इमाम हुसें दे जड़ी जंग वाक्या कर्बलादे हवाले नाल कर्बलादे मैदान वेच रज़रत इमाम हुसें दे यजीदी लशकर दे नाल जंग नू पंजाबी शायरा ने बड़े जुशीले अंदाज नल बेयान कीता है तहरीरी रूप वेच होनती कर लबेया सब नल उपराना जंग नामा पीर मौमद कास्पी दा जड़ा दस सो बानवे हिजरी वेच लिख लिख लिखिया गया तब कोल ड़क्र शबाद मलक 1982 नू छाप पे चड़ेया जांग नामे या टी डैफिनेशन हैं लेकिन हाकिकी मनजर नामा जेमें वाकिया कर बला जांग जंग दा मैदान, जंगी साथो समान, लशकर ते होर तफसीलावी जंग नामे दा इस्सा होंदियाने लव मास दे पातरा तो वक परिया देव दे जिन वर गे पातर भी जंग नामे विच मिल पातर किरदार क्रेक्टर जांगे नामे वे जो बियानिया वाक्या फर्जी होवे या हकीकी उदा मकसद जुल्म दे बुराई मुकाना हुंदा अच्छाई देबालाई लड़न वाले बगार कमजोर देसन वाले पातर आखिरकार जेत जान देनी जांगे नामे उन्हाबारे भी लिखे जंगे पदर जंगे उहद बगारा जन्गे खंदर पिजड़ीया दे जांगे नामा सिरफ करबला दे वाक्या नहीं बियांदा सगो इसवे चजूर्दिया कीतिया जंगा जांगे नामे नामे ते सरनामे फार्सी अर्बी ते पंजाबी वेचने अच्छा जी जांगे नामा मुकबल बहुत मशूर है पीर मो मकास्पी दाते सब तो पहला है ना मकबल दा जांगे नामा सारे जांगे नामा विचो मशूर है जिते जिते ऐसी पिछे पड़े है ना के आफजशा जहान मुकबल दी हीर एक उदा ही, रांजे दा किसा मशूर है, दूसरा उदा जंग नामा मशूर है इदे विचो चान्द शेयर दूसी मिसाल वासते, एक दो शेयर लेकिन अनाड मकबल दा जिकर जरूर कर देना है जरा तरस नाम दा जालम बुरी बला चीक पई जगैब थी, कंबे अर्जो समा गैब जो चीक दी आवाज आई, जिदे नाड़, जमीन ते असमान, लरज गए, कंब गए जिस वेले विच कर बला होया, कतल अमाम जिस वेले अज़रत अमाम हुसैन, कर बला विच कतल होए, शहीद होए कंकर पत्थर होगे, खून अलूद तमाम, तमाम कंकर ते पत्थर खून अलूद होगे जासर काट हुसैन दा, टुरिया शिमर लाइन, शिमर लांती, लाइन, जदो अज़रत अमाम हुसैन दा सिर तन अलो जदा करके चलन लगा, लगे थर-थर कंबे, कुल अस्मान जमीन, एंजल अगरे यासी, कि कुल आस्मान ते जमीन थर-थर कंबरे होगे अस्माना ते मुक्बला तारे रहे ना मूल, मुक्बल होगे ता तखलस, मुक्बल उस दिन अस्मान ते तारे नहीं सी है हज़रत शाह हुसैन नो रहमत हुई नजूल उस दिन सूरज चानदी मठी हुई लो सूरज दे चानवी जड़ाय चमकना पोल गे जिन फरिष्टे आदमी रोनों रहा ना को सुरी जिन फरिष्टे आदमी हर एक हज़रत इमाम हुसैन दा गाम वेच रो रहा सी कोड़ा शाह हुसैन दा रन विच छोड़ा सवार हज़रत इमाम हुसैन दा कोड़ा रन मेदाने जगनों केंदेने विच सवार नो चटके खोन अलूता आया देरे रोन्दा जार हज़रत इमाम हुसैन दा कोड़ा भी खोन चे लत बत रोन्दा होया खैमे अवल देरे वल आया इसे तरह जी बूटा गुजराती जड़ाया भी शायरे मुझाबी दा मारूफ इनने भी गुज लिखे ने जंग नामा लिखिया हज़रत इमाम हुसेन दा एक तीर यजीदी मारता विच तालू साहिब दीन दे यानि एते सेर लगा और मुझ विचो निकल गया तालू है जबान दा उतला हिस्सा डिख हज़रत कोडे उपरों जा उपर पे आ जमीन दे हज़रत इमाम हुसेन कोडे उतों तेक के जमीन उते आगे मुझ परने पे आ इमाम जा मुझ के बल गिरे सिर सजदे वेचने वहा के और हालत की सी जिस तरह सजदा कर रहे हूँ अते डिगदे सार जमीन ते गई पाक शहादत पाके और जमीन उते डिगदे जमीन शहादत नोश कर ले अगजल ते आजओ जी यसी पहले पढ़ चुके हैं डैफिनेशन पहले उर्दू फार्सी पंजाबी वेच मकबूल लफ़ी मतलब औरतान अलकला करना औरतान ये हुसंदी तारीफ करना दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू गजाल हेरन जदो शिकारी दे जाल चिपास जाए जड़ी दर्द बरी आह चीख मारदा उन्हों गजल केंदेने शेरी इस्तला वेच गजल तो मुरादो सिनफ जज़े पांच साथ नौ ये यारा शेर होंदेने गजल दे सारे शेर काफिया रदीफ दे बैर नाल शिंगारे होंदेने गजल दा ओरीजन कितो आई और तो अनु तक्सील दसी दी है मैं सारी अरबी कसीदे दा एक हिस्सा तश्वीव होते जोने के लिए बाद लोग क्यांदेने और बाद के अंदेने रानी गीत चामा विच्छो निकली गजल विच हार तरह दे मोज़वाद बियान हो सकते ने गजल दी हायत हायत तो अनु दसी सी है दे मतला होना चाहीदा मतला गजल दा पहला शेर जदे विच रदीफ दे काफिया एक कोई होए मकता होना चाहीदा जिदे विच शायर अपना तखल्स शार्ट नेम जूज़ करे बाकी घजल दे जन्ने भी शेर ने हर के से वेचे दूसरा दूसरा मिस्रा जड़ा है रदीफ काफिये वला कोई काफिया एक वेखो मिसाल घजल सलीम काशर दी एक पहला जड़ा है पहला मिस्रा दे दूसरा मिस्रा है पहला शेर नो मतला कवागे क्यों के दे विच जबानों कमानों दोना मिस्रा है मिच काफिया है निकल गय अब बाकि जिनने भी मिस्रे ने हैं, अब एक आफले इननने विच्छ रदीफ काफिया नहीं, पहले मिस्रिक दूसरे विच्छ है, आफ एको, सारे ज़र काफिये कमानों, असमानों, किनानों तुफानों, रोशंदानों, पहच renovation ते बयानों निकल गया सारे जदी आखरी मक्ता आखरी शेर क्योंकि शायर ने बेच तखल्स यूज कार ले अस वासते हैं मक्ता हो जाएका सलीम काशर ना आए काशर उना ना तखल्स पंजाबी गजल एनाल लिख देना शाह मुराद पहला शायर गजल था उस तो बाद मिया मुम्मद बख शिकाम मुखान मुला बखश कुछता पहला साहिब दिवान शायर पीर फजल गुजराती जड़ासी पड़े आसी घजल नो जदद देन वाला नमे मुजवाद देन वाला शायर ते एवले जदी दाज दे शायर नजम पढ़ चुके हैं मोतियां दी लड़ी मोतियां नो लड़ी विच परोना इंतजाम करना वगएर नजम दियां दो किसमाने मुखरा नजम एवे को पाबंद नजम दी मिसाल जेदे चरदीफ और काफिया होंदा है और सारे मिसरे एक कोई बैर विच होंदेने वर्दे म विच दुरिया जामा राद सी बहुत ही काली तुसी पढ़ चुके हैं अपने ही परच्छामे को लोंदे लनू ड्रामन वाली शांशा कर दे रोख पिपल दे नया कर दियां वामा उस राद ते बोते लोकी फोलगे कर दियां रामा पाबंद नजमें बलैंक वर्द मुरा न कोई रदीफ नहीं कोई काफिया नहीं लेकिन मिस्रे लैंट विच बराफर नहीं कोई मिस्रा चोटा कोई वड़ा जित्थे जिस तरह शायर दा दिल करें अपना ख्याल पियान करदा जानता है नजम दी शकल वेखलो किस तरह दी है साड़ी माहानू जियूंदी जाने साड़ी किन्नी चिंता सी एंज लगदाए उस दी चिंता मर के वीजे में मुकी नहीं आज वी सुफने में चाके मेरा मध्धा चुमके मेंनू आख दिये उठवे पुत्रा अपने खेत नू पाणी लाला मेरी पहन दे सेरते चुनी पांदे होया केंदे ये उठनी ती ये चरखा गत्ला अच्छा जी आप पांजे क्लासीकी शायरी छेमी नावल नावल असी पढ़ आए हैं अब्जेक्टिव दे सूआल याद रखो नावल किस जबान दा लफस इटैलियन अतालवी जबान और अतालवी जबान दे लफस नौवेला विच्चो निकले आए इदा मतलब नमी चीज़ निराली चीज़ नवेकली चीज़ अजीब चीज़ एगे नावल नावल तो मुराद एगे किसे किरदार दे जमन दो लएके मरन तक पूरी जिंदगी दा हाता कीता होया होए उन्वसी नावल के लफस नावल हकीकी जिंदगी दे तोर तरीक्यां अपने मौलत जमाने दी तस्वीर होंगा यानी पर जीकानी नावल नहीं hoेगए, फरजी गानी दास्तान होएगी, नावल जरायों र हकीकी जिर्दगी उते मपनी होगा, नावल देना सन यो अजजाय तर्की भी, यह ओव चीजहां जिनान decisions नूँ फालो कीदें, है किस्सा या कानी होना चाहिए दा हसी उस दिन पड़े आसी हो ददर दीवा दे दर्यावेश किस्सा दे कानी हो दा की ये पलाट होना चाहिए दा कानी करिदार होने चाहिए देने मकालमं डाइलॉग्स होने चाहिए देने जबान व बयान होदा अच्छा होना चाहिए देने मौलते मनज़रने गारी होनी चाहिए हायाती दा फलस्फा उदीज बयान होनी चाहिए मकसदियत वनी चाहिए आखरी फ RV-Dions किसमाने एविखलो किरदारी, स्वानही, तारीखी, मौाशरती, रुमानी, अलामती, नफसियाती, इसलाईी, जसूसी, साइंसी नावल, तंजियाती मिजाया, मुहिमाती नावल बगेरा पंजाबी नावल, इसे जो अब्जाबी लिखारी, सिख लिखारी है, पाईवीर सिंग उनने सब तो पहला नावल, 1898 में बेच लिखिया, सुन्दरी उदा नाएं, अंडरलाइन कर लो, अब्जेक्टिफ चे पोछ सब्जाबी, पाकिया होर भी ने सेख लिखारी, सब तो पहला मुसल्मान नावल नेगार, मीरा मख्ष मिन हास, जाट दी कर दूथ नावले ने लि असी मैं उस दिन दस्या भी सी तो आनो, ठेटा, अब्दुलमजीद पटे, इनो अंडरलाइन कर दो, या हाईलाइट कर दो, या सरकल कर दो, ते एदीवा दे दर्या, तो आड़े स्लेबस विच शामिल, टामा टामा तारा, पी एमेस दे स्लेबस विच शामिल, ड्रामे दे जो ड्रामा की होंदा, ड्रामा युनानी जबान दा लफ्स, एदा मतलब है कोई एक्ट करके वखाना, कुछ करके वखाना, डेफिनेशन आगई, एदा पसमंजर आगया, ड्रामा कि तो शुरू हुए, ड्रामे दियां किसमा आगई है, चार, मैं तो अनुकल उस दिन दस्य सी रेडियाई ड्रामे विच, डेरी ड्रामा, स्टेज ड्रामा, रेडियो ड्रामा, टेलिवियन ड्रामा, ड्रामे दे कुदरती हिस्से ने, अचार, किसमा दो, अल्मिया ते तर्भिया, यानि ट्रेजडी ते कॉमेडी, ड्रामे दे हिस्से, कुदरती हिस्से ने, यानि ज बुक्ताय रूज क्लाइमेक्स आएगा फिरो गुंजल जड़े लिखारी ने पाये ने फिरो उन्हों खोलना शुरू करेगा और एंड विच अंजाम वाले पासे लेके आएगा नावल दियाँ अजजाय तरकीभी केडियां चीज़ां चीज़ां सबलाइद उने तक किसा नहीं होना चाहिएँ मुसीकी नावल जी मुसीकी नहीं होएगी जमान ते मकाम अफसाने थे आजो शाड स्टोरी नो अफसाना के चाहने ने ऐसी तहरीर, ऐसी काणी THAN जडिए पँच थो दस मिनट वेज़ पड़ी जए उनों अफसाना के चाहने ने शारड स्टोरी के चाहने ने अफसाने रा मोड यौरप तो बज़्ा क्योंकि ज़ो लंबियां दास्ताना थे वड़े वड़े जखीम नावल पढ़न दा लोकां कुल टाइम ना रहा तो उनने फिर शाड ऐसी छोटी कानी ज़िए कोई नशिस्त विच थोड़े ज़े टाइम विच पढ़े जा सके नावल दे ज़ाए दर्गी भी हो हुई मिल दे जोल दे दी सबतों पहली इखतसार नो मदे नजर रखना चाहिए दा पलाट एको तास्र यावाद दे तास्र होना चाहिए जनी कानी नो शुरू दो अखीर का पढ़ो तो दे विच्छों एक तास्र मिले किरदार होने चाहिए जेने मकालमा मनजर निगारी मकसिती है वो हुई ने सेम ऐसारे हैं देको जे इने मिल दे जोल देने कठे ही आग दाल देना फजाबी अफसाना ठीक है जी नेक्स्ट इन्शाय या लाइट परसनल ऐसे असी पढ़ चुके हैं ऐवे को कि तो आया है लफ्स फ्रांसी सी लिख सारी मौन्टेहिन एदा बानी है उनने अपने हलकेफल के मदमूना नो इस ऐसे दा ना देता यह तो मुराद है को जी कहन दी कोशिश लोकां दा ख्याल है कि फ्रांसी सी लफ्स एसेट अरभी लफ सई या वस सई तो निकले है जिदा मतलब हुदा कोशिश करना बारहल इन्शाया लिखन वाले अफदुलमजीद सालिक कना यलाल कपूर अर्शद मीर चूंबडा तवाड़ी किताब चिशा मेले चूंडियां उधी दूसरी किताब है मुश्ताग बासित कमल मुश्ताग असलम कुरैश यनिवर अली मिया जफर मक्बूर डक्टर मोसन मग्याना सफर नामा सफर देहालातों वाकियात बियान करनों सफर नामा लिखन वास्ते जड़ियां तेन बेसिक रेक्वाइरमेंट्स ने और तुसी याद रखनी है ने मुझूदा जमाने वे जिन्नी देर तेकर सयाह दी अक विजटर वनुपता ने विजटर जड़े ने सियाह होगने उन्हादा वेखन समझान दा चीज़ानों एक अपना ही अंदास होंदा मैं तुसी जाहिए ते शायद उस तरह उन्हान विजट ना काल से जिस तरह प्रफेशनल विजटर जड़ेने सयाह जड़ेने और चीज़ानों वेख देने सो पहली सब तो चीज़ के तो आड का फतो थे लोकां दा रैंड सेंड सारा पता हुए तीसरी गल अधीव दा कलम यानि लिखन दा फान भी तो अनुआंदा हुए अगर तुसी लिखो गे नहीं उन्हों अच्छे बना सवार के तो अड़ा स्लूप या स्टाइल अट्रैक्टिव नहीं होएगा तो अड़ी सा सब्सक्राइब करते हैं तो अड़ी सब्सक्राइब करते हुए अगर पूरी डिटेल नहीं देती हुए ते अगर पूरी डिटेल नाल पढ़ना इन्हों ते फिर उते अलाग तो किसे बूक नू कंसर्ट दरना पहेगा पुराणा जोड़ा पूर्व सलेबस सी उदे चुछ सो नंबर सॉरी वी नंबर दा फॉल फ्लेज पार्ट सी लोग अदल दा उदे चुछ फॉल फ्लेज क्वेस्चन आंदा सी और मैं उसे तरह ही प्यार कीता सी लेकिन आठ नंबर दे नोट वास्ति अगर तुसे इना कार लोते हैं मोर देने ना कोईगा माया पंजाबी सब तो मन प्यारा की लोग की माही कितों बढ़े हैं यह बारे किया जाना कि एरानी जबान दे लफ्स माह विच्छों माहीया लफ्स बढ़े हैं माह दा मतलब हों दा चांद ते माही चांद जैसा उन्हें के अलफ लाके माया बढ़ाया गया यानि मेरा चांद जैसा महभूब लेकिन दा माही जड़ा साथे कोल पंजाबी वेच एक टिपिकल वर्ड भी है मज्जा जरान वाले नो माही किया जान दा है बाल लोगां दा ख्याल है चुक्के पंजाब दा जराई कल्चत सी जराई सैटप सी माल डंगर लोगी रख दे सी ते काम कर दे मुंडे सोने लग दे सी सो मज्जा जरान वाले जड़े मुंडे या माही या महभूब हों दे सी ओना नो माया या महभूब बना लेया गया इता मतलब डंगर चारन वाला मैं वाल या वागी ते छेड़ू हो सकता है माईया लोग गी दी बुंतर बाड़े मुक्तलब राए बेख लेना माईया दी जड़ी है ते जड़ी टेक्नीक हैं देड़ मिस्रा होंदा है याद रखना अब्जेक्टिफ दा भी सुवाला सकता है डेड़ मिस्रा माईय दा आरी ते आरी है और याद रखो पैला अद्धा मिस्रा हम दोरते बेमाई नहीं होंगा उना आरी ते आरी है याद एक आरी है और फिर दूसरी आरी है जड़ी कोई मतलब नहीं सिरफ उन्हें दे चो आरी है आरी काफिया लेया एक दम यूसफ दा पहला मिस्रा अद्धा और दूसरा पूरे मिस्रे दे दरम्यान विच कॉमा इस तरह डेड़ मिस्रे दा गीत लोका न ये रोन किया सब्डा रोंदाय दे लमाईया दो पत्तर अनारादे सब्डादो सण के रोंदे पत्थर पहाड़ाम दे पहीज़़र दे पूरा फुल्फलाई Liver – 16-man अगर किसे ने तियार की ता सी तो देते कमाल हो गए डोला कदीम लोग की सदियां तो चलता हा रहा है डोला लफ्स कितों बढ़े हैं मुख्तले फारान है यह तेन रामा लिखी रही है पहला जड़ी राय भी हो आवे के साथे खोले के लोकल दास्ताने यह ही रांजा सूनी मह पेखेएवाल ससी पुन हैं शमस रांइ दास्ताने ते डोल बादशाय समी जड़ी है समी दे डोल समी हिरोएने ते डोल हीरोई किया जांदा के डोल अगी 2 दे तो बढया दूसरा ख्याल ढोल ते मारू दी सता है दोल ते मारवी भी इनु कहने ने सिंदी दास्ताने तीसरा दढ़ा कहनदा है कि टूल पंजाब दा कदीम लोकसाज या उप्जेक्टिव दा सुवाल याद रखना पंजाब दा लोकसाज या कदीम लोकसाज केड़ा है दोल ते डोल उधे तो भी डोला बने है नेक्स्ट जी डोल दे अग्यालव दा इदाफा करके दे डोला बनाया गया जिदा मतलब ए महभूब ए सज्जन है प्यारे दे ए मिद्द डोल यांदी कदामत कोई पता नहीं कदो तो ने लेकिन कोज डोले जड़े साथे मशूर ने साही वाल दे इलाके दे अठाफा सुस्ट विंजा दी जंग हजाती दे हवाले नाल ने ऑठाफा सुस्ट विंजा तो साथ तक दी तखलीक ने उनना तो साफ पता लगदा है क्योंके अंग्रेज एक्स्ट्रा डिप या जड़े रिकार्ड ने आर्काइफ दा रिकार्ड जड़ा ओदे वे चुना ने रायामद खांखार नो पागी करार देता है लेकिन बेलकुल ओदे उपोजेट या अगेंस्ट साथे लोग फनकारा ने ओदी सही सूरत और तस्वीर पेश कीती है डोले दी कोई जी ओ नह माय्या देड़ मिस्ट्रे डा गीत हो दा बाकि ये सारे जड़े ने डोला वगेरा लोडि थाल वगेरा च्छला, सम्मी, जुमर, लिकिन अदी कोई हैत नहीं है दो-दो मिस्टे भी हो सब दें दे डोला, चाली-चाली पंजाब पंजाब मिस्टे अदा भी होंता डोले दा इलाका, बोली, माया, पूरे पंजाब दे फेवरेट लोग गीतने लेकिन डोले दा इलाका, फैसलाबाद, चांग, साइवाल, सरगोता, शाप, और मुल्ताम है इलाका, मशूर है डोला गान दे तरीके है, रवानी, रगी, चोतलापूर, गान वाले तेन अंदाजना गान देने डोले दिया किताब बहाँ है, याद रखना अब्जेक्टिफ की पोछ सकता है, प्रोफैसर शारब दे एडी जाज़ है, दो बंदे ने, जिना ने साई वाल दे लाके विच ग्राउंड रिसर्च करके, लोकां को लो सुन के, किताबां कमपाइल की दिया ने, प्रोफैसर शारब दी कन्नी बंदे, एडी जाज़ दिया, दो किताबां काल बुलें दी, चांजे, छटे, फील्ड पर केना कीता है, तो दे लोकां को लो एक एक खांजान वे जाके सुन के लिखिया, डोले दिया, किसमा, रुमानी डोले, जिद प्यार मुआ बदिया गला, काल दे डोले, काल दे नारंग दे डोले, मर्फद दे डोले, यूसफ दे डोले, हुसेनी डोले, दास्तानी डोले, उन डोले आ दिया, काफी सारी या, किसमा और मिसाला नहीं आते कुछ बेखलब हो अलिफ आ मिया ढूला बैठी मोती परोमा लिखेया पहागया जोली बैठी च्छम च्छम रोमा जनिया जला ढूला है जाहर है अपनी एक और औरत एक खातून है वो अपने महबूब नो याद करके अलिफ आ मिया ढूला बैठी मोती परोमा मोती बैठी परो रही है और अपने महबूब नो याद कर रही है लिखेया पहागया जोली बैठी च्छम च्छम रोमा जो मेरी किसमत वेच सी ओ मैनो मेल गया है और मैं तेरी जुदाई वे चम-चम रो रही है अले फामिया ढोला तेरे मोडे दे लोई लोई चदर नो कहन देने गरम चदर नो सारा जाग डूड रही है तेरे जयाना कोई सारा जाग फेर के वेखले है मैंनो तेरे जैसा कोई नहीं मिल दे अठारा सु सत्विंजा दे हवाले नहीं जड़े डूले नहीं जो एक कह मिसाल ये दे विच्चों राय हमद खांखर दी बहादरी ते अंग्रेजा दा जड़ाए ओ करेक्टर नजर आंदा काल बुलें दी ये नारद पड़िये पानी जो एक काल दे नारद दा डोला है यानि पहला मिस्रा सिरफ डोले दी पिछान दा सरे है काल दे लफसी मतलब मौत भी होंदा है ते नारद ओक रेक्टर दे जड़ा मौत दे मुँ विच्चों कड के लिए बच्चान दा है काल बुलें दी ये मौत आवाजा मार रही है नारद ने बानी पड़के यानि कलाम पड़ ले आए ये तो एक डोले शुरू होंदे यानि सौड डोला है अगर तो दा पहला आए हुई होएगा अगर आप बानी जड़ा है एदे नार फेरो काफिया चेहन यूँ दा जाएगा राठ अवल तो अवल एमद खान खरल दा कोई ना सानी यानिदा एक तो वद एक राठ सरदार ए लाके दा लेकिन राय आप खान खरल जैसा कोई दूसरा नहीं सानी हो दा कोई नहीं अंग्रेज बरकली आदा एमद नो देचा में नो कोडी नी ली, अंग्रेज एक्स्ट्रा डिप्टी कमिशनर सी, लार्ड बरकली एदा ना सी, राय आमद खां खरल ने नो शहीद की, मारेया सी, ते फिर एदी पादाश वेची, राय आमद खां खरल नो भी शहीद डर देता अंग्रेज बरकली आदा, अंग्रेज बरकली ने, लार्ड बरकली ने कहा, आदा यनी कहा, कहनदा ए, कहता है, एमद नो, राय आमद खां खरल नो, देचा, देदो, मैंनो मुझे घोडी नीली, अपनी नीली घोडी, मैंनो देदे, जाद रखो, घोडी, गोड़ा, औरत, जमीन इजद दी अलामत सी तेरी लंदनों लिखा ले आसान नेक ते नामी लंदन वेच मलका विक्टोरिया सी शायद उस दमाने केंदा मैं उत्थो तेरी गोडविल लिखवा ले आवांगा और तेरे वास्ते इनामों एक रामदा बंदो बस्त भी का यानि लालच दे रहे है एमद अदा लेंदा वदने चाल फरेबा एमद ने जवाब देता तू केंदा की मेरे नाल फरेबी चालना चाल रहे हैं तो खा दे रहे हैं मैंनों किस तरह दिया गलना किस तरह दे लालच मैंनों दे रहे हैं बुनियाद दा नमक हरामी केंदा बुनियादी ते और ते तो और जाइदाद, अब जू जड़ाएं, अलाके नू केंदेने, इना होएंते जू ही तो मुरादे, विरास्ती जमीन ना, या जाइदाद, कदे किसे लिखना देती हैं, कभी किसी ने लिखकर नहीं दी, बोतविच हों दे सासलामी, जदो तक बंदे दे साविच सा हों, जदो चीजां मंगे हां, कुई भी नहीं देंदा। जाने तो में न जानेताय मेरा ंजवानियां माने। कोई एक दो मिशाला कर ले ना सारीयां करना ज़रूरी नहीं मैंनो आमे केंदी ना समझे मैंनो ना मने मैंनो ना बोलाए मेरे पारे ना सोचे लेकिन मेरी यह दूआए के मेरा महभूब हमेशा जवानिया मान ऐसा डेवटे फजूर का इकल भी सदा जवानिया मान यानि हमेशा जवान रहो कि ना वड़ा चूँठे मैं थे माही मेरा सुद्रे सुद्रा जगा जनाए मेरा पल-पल देल पे आ उद्रे मैं आदे बगएर हर पल उदास रहने हैं उद्र ना उदास धन मेरा जिगरा जीवे ढोला मेरा होसला थन यानि मेरे होसले दी जिगर दी देल दी क्या बात है कि मैं अपने महबूब तो बगएर उदास भी हैं लेकिन फिर भी जी रही हैं जीवे ढोला महबूब जिद्धे भी रवे जिऊंदा रवे खुश रवे बूली एक मिस्रेदा गीद सिरफ असारा आइदा स्ट्रक्चर बोली की किस तरह हों दिया है अगे बोली न दिया मिस्वाला गोरी पोल गई दंदासा मलना ते गेज गई कॉल गेट ते एव विदेशी रांगदी बोली है यानि परदेश वे जदो सेख बार गए अपना कल्चर नाल लाके गए उना सिनफ ते बोली रही एक मिस्रेदी रही लेकिन उदे वे चीजां जडियाने चेंज हो गी है दंदासा और दातन जड़ी दंदां दे मल्दे सी हों दंदे मल्दे सी गोरी होन दंदासे मल्दे पोल गई है होन कॉलगेट कर दी गेज गई यानि आद्धी हो गई बोली है ते तखलीकार कौन हों देने या जिकर कीता दा बोली है वे चे रिश्टे नातियां वाली है ते जजबात वाली है ते नेक तमन नामा वाली है बोलियां कैसी यह हो दियां वीरां वालियां दे नखरे पारी एक वीर दाई वे रबा ए रब लिजद मैंनो एक परा दे दे पैना दे आए मतलब ज़स्बाद ने कि फिर असी भी नखरे कर सकांगी और साड़े परा साड़े नखरे चुकेगा मैं नो पूंड़ा दी लोड़ना कोई वे चाड़ दे तू नाइट शिफ्टा साफ पता लग रहे है कि बीवी दे अपने खामद वास दे जजबाद ने और तू जंग बंद कर दे हिटलर बच्चे मुक गएने मामा दे सेकंड वर्ड बार जिसलिए जबरन है तो पाकिस्तान हिंदुस्तान वे चुपर्ट या गर के लोकान वो थे लह गए जड़े कदी वापस नहीं आए जी मशूर कुछ बोली हैं लोग बोली हैं हो थे हमला थे होन ना बेड़े जाथ कोई पुछदा नहीं अल्ला All right दी बारगा वे जी सिरफ आमाल वेखे जाणगे तकवा वेखिया जाएगा कोई जाथ नहीं पुछी जाएगी अल्ला तह दे नस्दीक सब तो ज्यादा अज़त आला होए जो थे होग तकवा वेज सब तो ज्यादा आये थे उदा मफोम बोली विच बियान होया आटा गुंदी दा मुड़का चोया तौन दे सिंदूर डुलिया तौन केंदे ने गुज्या होया जड़ा परात वेच आटा होया तौन उते सिंदूर डुलिया आटा गुंदी दा मुड़का गर्मी वेच तो अनों पता है ये पसीना किस तरह टपक रहा होंदा आटा गुन रही सी और गुजे होई आटे दे जड़ा पसीना टपक रहा सी ओ बिलकुल इस तरह सी जिमें रेड कलर दा सिंदूर होंदा है की दसना चाहिए भुन्यादी तो औरते के पंजाब दियां जड़ियां कुड ना जड़ा है ना वाइटी टपकेगा और लाल नहीं टपक सकता सिरफ एग्जाजिरेशन है ये में ओदे वेच पीर फजल साफ़ दा शेयर पढ़या सी ना राजी किया जे ना लबान दी दीद कीती नजर जुल्फ हो दी उते जा पही इस तरह दी करके रसा बाणके जालम ने के चलेंगा है आज चानदे इस तरह दाजी तीसरा शेयर सी असान जदो दामन गुल अनार कीते सो उदे वेचो अखा जो खून निगल रहा सी तो दे गुड़ते उते खून दे स्पार्ट लग गए एथे मुड़का जड़ा चूरे आयो सुरख रागदा मुराद दसना है वे के कुदरती तो और दे इनी लाल किसम दे चेरे और बख्दे चेरे लाल सुरख चेरे होंदे सी क्योंदे उत्ते कोई यो जड़ा आजकल बीबियां लांदी याने लांदी लोड़नी सी होंदी मेरे वीर नो थिंदा ना पाया ससे तेरी माज हमार जै कुड़ी दे अपने सुसराल विच रहन दया हुया अपने पेक्याव वस्ते और अपने पाई वस्ते जजबाद के मेरा पाई मेरे का राया अपनी सास नों गिला गार रही है कि उन्हों क्यों देशी क्यों सर्म नहीं कीता थेंदा नहीं पाया माजी तो यह आसल हो दाना के ओ लागार के तेरी माजु मर्जै एक रबावीर नहीं मेरी सारी उमर दे पेके यानि माबाब मर जान तु बाद पर आजडे ने वो पेके हूं देने आ रब्बू लिजद एक पर आदे दे ताके मेरा पेका हमेशा सलाम यह तो तक के परावी ना रहेंड मार जान ते उस्तवाद पती जे जड़े ने ओ पेका होंदे ने रन्ना वालियां दे पकन परोंठे छड़ेयां दी आगना बले साड़ा देश वा गंसारा चपे चपे खूब अगदे लोरी अब्यक्टिव दा सुवाल सब दो कदीम लोग गीत केड़ा है लोरी मकसद की इस गीत दा छोटे बच्चे नो चुप करान वस्ते बहलान वस्ते या जेद कार रहे बच्चे नो चुप करान वस्ते सुआन वस्ते परचान वस्ते गीत गाया जन्दा लोरी वेच खाली लाड़ ब्यारी नहीं होंदा बलके दे बेचे बच्चे दे बेतर मुस्तक्बिल वास्ते दौावां भी हो दियाने इस तो इलावा भी हर तरह दे मोज़वाद लोरी गीतां वेचे ब्यान हो सकते ने जंगल सुते पार सुते सुते सब दर्या अजे जागदा साड़ा काका नी नीदे छेती या ठीक है जी नाव मुने कदे नरो गुलाब दे पाणी नल मुखडा तो छेती छेती वड़ा हो वड़े वेड़े वेच खलो वार के मिरचा लतिया लाल पैड़िया नजरा देवा तो एकी ये जी एकी कारवेच जिते शरीक कठे रहन दे होन चाचेत आयां दी उलाद अगो कठी रहन दी होए वड़े वेड़े वेच खलो यानि कंबाइन फैमिली सिस्टम में एक दादा अगो दे फुतर ने चाचेत आये ने अगो ना दे बच्चे वेआये होए ने और एथे जड़ा ऐ माहन दे जजबात ने के तेरे बाकी कजन जड़े ने ओवर डे जवान होगे ने ते तु भी छेती छेती जवान हो ते उना दे नाल स्टेंड कर वार के मिरचा लतियां लाल, लाल, मिरचा वार के सोट दी है ताकर कोई पैड़ी नजर दे रहोते असर ना करे अलडबलड बावे दा बावा, दादा, फैमिली हड, बावा कनक ले आवेगा, फैमिली हड दी जिमा दारी जरिया आए मुआश दा बंदोबस्त करना कनक, स्टेटस, जर्याय मौाश, खाना, तो किदा जमाय जर्याय मौाश बाबेदा, दादेदा, बावी बैठी छटेगी, बावी फैमिली हैट, यानि एंजी समझ लवोगे एक कार रे, उदे दादी दादा और गुवना दे चार पांच पुतर ने, सारे वियाए होई ने, द जटा किचन हो चुला चूंका है, ऑव फैमिली हैट जडि ए, दादी कोले है, या फिर जडि ने, सब तो वड़ीजि ठानी होंदी है, ऐख कुला चूंका हुदे कोल होंदे है, बागिया ने, कामऑबंडे होंदेणे, कोई सफाइई करदा है, कोई चाड़ूदे होंदा है और कोई गोअ कूडा करदा, यानी जानवरा दा, चारा बगएरा जोचित आड़ा कुड़रा करदा, माहं पूर्च या बड़ा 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 बच्चे दिए माहं हुझे जिमे की है, उने चर्खा कतना पूर्चित बावी रूटी माने पकावेगी, बावी ने पहले गनक चटी है, साफ कीती है, पी सी है,न रूटी पकाएगी, मन रूटी, बाभा बैठा है होन बाभा जब फ़ैमिली है, जुटनों सब तो पहले सर्व कीता है, वो बैठा खा रहे है काका खिड़ खिड़ हसेगा बच्चा जेनों रोटी नल कोई लेंड देंड नहीं जेने दोद पीना मांगा सिरफ वो खिड़ खिड़ हस रहे है मकसद की है इस लोरी दे जरीए कंबाइन फैमिली सिस्टम विच की की तरीका कार सी लेंड़ा वो सारा बियान कार द ज़चा भी तुँँ देता है और एधा पालं हार भी तुँँआ तपप टपा दे माईज आम तो ओरते मिल्दी जुल्दी चीज़े चीज़े कुई ज्यादा फरक नहीं है सो एदे ओही मिसाला ने जडिया माई ये दिया ने आ चलिये कराची नू मापया ने दे छड़या मेरा रिष्टा चाची नू चिटा रांग वे दवानी दा एक तेरा रांग मुश्की दूजा फुसन जवानी दा तेले दी चाप इती लखां जी जिंद्री चन्ना तेरे पिछे वे तबाह कीती लेकिन आजकर टपे दे वालेनल मुख्तलिफ लोका ने लिखिया हो केंदे जी माई ये दे टपे वेच वोने आदी फरक है वे के माई या डेढ मिस्रे दा होंदा है जद के टपे वेच मिस्रे या नी कोई पबंदी मिस्रे जड़ेने ओ बराबर होंदेने यनी ओदे वेच दो पूरे मिस्रे बराबर होने चाही देने जिस तरा आजी ओ आमस राही दे पड़े सी बानी बरसी खटन गया ते खटके ले गाया बोंदे सोदे प्यारां दे जोरां दे नालना हुंदे एक क्याना हुना कि अइट पार करका सवा मश्य दा हुंद है तक यह नी पहला मस्रदा हो देख वोदी सिर्मेर अरफम लफज हुएगा भग फिर पूरी लाई क्या यह कंदे ने जड़ा पहले मिस्रा दा होए उते एको जे तेन लफज होने चाही देने जो भी लालो जाली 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 आरी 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 खारी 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 अगे फिर दूसरा मिस्रा बरहल इसा कोई confirm नहीं है टपेजा आम तो अरदे मुस्ति जड़ा टपा माया एक कोई लोग की गिर देने दोड़ा दोड़ा भी होई है जिसे हम जड़ा बाबा फ्रीद दोड़े ने यानि पहला जड़ा शलोग सी और शल्मा जड़ा दोड़ा एक कोई मिलती जुलती चीज़ है एंजी कहा लोगे शलोग जड़ा कलासीकी शायरी वे चुदा ना शलोग रख देता है जड़े साथे आम पिंडा था मावेच जड़े पंकार सी उन्हा दे जड़े ने ओदोड़ ए चन तुसान वो अपनिया चमकाना वखाद ये अपने हुसन होते बोता मान ना कर तैयां जड़े लख चड़न असमानों पर सजणा बाज अंधेरा क्यांता तेरे वर्गे ते लख ने असमाना होते मेरे महबूब तो बगार अंधेरा है जिस डिठे या देल रोशन होवे जब आ मिल साजण मेरा हाशम तो बगार हाशम तो आड़े बगार बहुत दुख वेचे जब छेती फोरण आजा और मेरे साजण मेनों मिल बस जी ए तो आड़ा लोगीता वाला पार्ट सी उन तो आड़े डिपेंड करता तुसी ये तियार करना है या नहीं करना बारहाल ए अब्जेक्टिव टाइप एंड चे जड़े देते ने उन्हें को अब्जेक्टिव टाइप कम असका मुकान लेंड हो अल्ला अफिस जी कोई कंफ्यूजन होए कोई मसला मसाइल होई कोई पूछना होई किताब दे पेज नंबर आई थिंक 13 होते मेरा मेरा टेलीफून लेकिन मैं पंजाबी ता जड़ा स्टूडेंट्स ने उननों फॉरन रेपलाई कर देना कोई क्वेस्चन सेट चेक करवाना होई ओभी तुसी स्कैनर दे फाइल पेज सकते उनना रेफरेंस दे देना कि ओफिसर अकेडमी ते स्टूडेंट ना ते मैं तो आड़ा ओभी च झाल रेफिसर अकेडमी तूडेंस